Hello everyone, good morning all of you, welcome to maths वाला बाय रंजीत वर्मा। आज हम बेसिकली बात करने वाले trigonometric functions के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो काफी हमारे लिए बेहद इंटरेस्टिंग होंगे, उनको आप अच्छी तरीके से ध्यान से देखेंगे और अच्छे से समझेंगे। आपने प्रीवियस वीडियोस में देखा होगा कि काफी हमने इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस आपको सिखाए थे, उसी पर आगे अच्छे से कंटिन्यू करते हैं और अच्छे क्वेश्चन सीखते हैं जिससे कि हमारे कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखिएगा मेरे भाई बहन लोग। आपका क्वेश्चन है कि find the values of other five trigonometric functions. आगे लिखो sec x is equal to thirteen by five है, x lies in fourth quadrant आपसे बोला गया है। अब यहाँ पे जो फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है तो सबसे पहले हम क्वाड्रेंट को बना लेंगे और उसके थोड़े से कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड इसके बाद क्या हो गया आपके पास फोर्थ क्वाड्रेंट हो गया। आपका यहाँ पे जो x है वो लाइज करता है फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर। अब फोर्थ क्वाड्रेंट में आपको ध्यान में रखना है कि सर जी यहाँ पे हमारे पास दो वैल्यूज होती हैं जो बेसिकली क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। एक हमारा कॉस होता है और एक हमारा क्या होता है, सेक होता है, जो पॉजिटिव वैल्यू को देता है। इसके बाद रिमेनिंग जो हमारे फंक्शंस हैं, जैसे आपका मान लीजिए सपोज साइन है, इसके बाद आपका इसका रेसिप्रोकल कोसेक है, फिर इसके बाद इसका रेसिप्रोकल टेन हो गया, मतलब सॉरी नेक्स्ट है आपका टेन, और टेन का रेसिप्रोकल क्या हो गया, कॉट हो गया। ये हमारे पास चार ऐसे हैं जो निगेटिव आंसर बनकर आएंगे। तो ये हमें बेहद इसमें ध्यान रखना है। जब ये लिखा है आपका फोर्थ क्वाड्रेंट तो, तो यहाँ पे आपने क्वाड्रेंट कॉन्सेप्ट में सीखा था कि बेसिकली हमारे कॉस और सेक जो होते हैं पॉजिटिव होते हैं फोर्थ में, बाकी के रिमेनिंग साइन, कोसेक, टेन और कॉट जो है वो हमारे कैसे होते हैं, निगेटिव होते हैं, ठीक है ना। अब चलिए आगे ध्यान से देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे सेक एक्स पता है, तो इसका मतलब है सेक का रेसिप्रोकल क्या है, कॉस है। तो कॉस है तो उस तरीके से जो हम यहाँ पे क्या करेंगे, आप वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। That means आप लिख सकते हैं cos x is equal to one upon sec x लिख सकते हैं। अब आपने वन अपान सेक एक्स लिखा तो उस पर्टिकुलर केस में जो है सेक की वैल्यू दे रखा थर्टीन बाई फाइव, आपके पास आ गया cos x। अब आप यहाँ पे रेसिप्रोकल मींस फाइव आपका वन में मल्टीप्लाई हो गया, तो इस तरीके से फाइव बाई क्या हो गया, थर्टीन हो गया, ये आपके पास आ गया cos x की वैल्यू आ गई। बोलो क्लियर हो गया। तो इस तरीके से देखिए कितना सिंपल वे में जो है आपने cos x की वैल्यू को ऑब्टेन कर लिया। ओके, अब इसके बाद जो है सर जी बात है सर साइन, कोस और टेन और कॉट कैसे निकालेंगे, तो हमने कहा बड़े सिंपल वे में निकालेंगे। ध्यान से देखिएगा, आपने फर्स्ट आइडेंटिटी पढ़ी है sine square theta plus cos square theta is equal to one पढ़ रखा है, और ये तो आपने वन पढ़ रखा है तो आप उस आइडेंटिटी का इस्तेमाल करें। यहाँ पे थीटा एंगल नहीं है बल्कि भाई एक्स एंगल है। अब एक्स एंगल है तो साइन स्क्वायर एक्स लिख दीजिए, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो साइन स्क्वायर एक्स प्लस क्या आ गया, cos square x is equal to क्या हो गया, वन हो गया। अब आप यहाँ पे cos x की वैल्यू को क्या करेंगे, पुट कर देंगे मेरे भाई बहन लोग। अब आपने पुट कर दिया तो sine square x plus cos, cos की वैल्यू क्या है भाई, फाइव बाई थर्टीन है, होल स्क्वायर हो गया सर जी, वन आ गया। देख रहे कितनी सिंपल वे में आंसर निकल रहे मेरे भाई बहन लोग, बस परेशान होने की जरूरत नहीं है। फाइव का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है, थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, 169 होता है, इज इक्वल टू क्या आ गया, 1 आ गया। अब इस तरीके से ये प्लस में है, दूसरे साइड जाता है तो क्या होता है, माइनस हो जाता है। और अब इस तरीके से मेरे भाई बहन लोग आप क्या करेंगे, 1 माइनस हो गया, ये प्लस उधर गया माइनस हो गया, तो 25 बाई क्या आ गया, 169 आ गया। अब इस तरीके से जो 169 आपने एलसीएम टेक किया तो 169 वन जो 169 माइनस का 25 और 169 आ गया। इस तरीके से साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू आप फाइंड आउट कर लेंगे तो 169 माइनस 25 कर दिया तो 144 अपन क्या आ गया, 169 आपके पास आ गया। तो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू होगी। अब बात है सर जी स्क्वायर रूट लेना, आपको पता है 144 स्क्वायर रूट किसका स्क्वायर वैल्यू 12 का है, 169 किसका 13 का है। इस तरीके से जो हमारे पास वैल्यूज आ गई है, साइन एक्स की जो वैल्यूज आ गई है सर जी प्लस माइनस क्या हो गया, 12 अपान 13 हो गया। बात है सर पॉजिटिव लेंगे या निगेटिव टेक करेंगे, हमने आपको प्रीवियस में ही बता दिया है कि सर जी यहाँ पे साइन कैसा होगा, निगेटिव होगा, और ये निगेटिव है तो इस तरीके से आप x lies in fourth quadrant write down करेंगे और फिर लिख देंगे नाउ एक्स साइन एक्स की वैल्यू हमने क्या टेक कर ली सर जी, माइनस का क्या आ गया सर ट्वेल्व अपान थर्टीन आ गया। मेरे भाई ये आपका साइन एक्स आ चुका है तो उस पर्टिकुलर केस में आप देखो इसका रेसिप्रोकल कौन है, कोसेक है, तो आप आराम से जो है कोस की निकाल सकते हैं। दैट मीन्स आपके पास क्या आ गया, cosec x is equal to one upon क्या कर देंगे सर जी, साइन एक्स कर देंगे। दैट मीन्स आपके पास वैल्यू आ गया वन अपन साइन, साइन की वैल्यू क्या है सर जी, माइनस ट्वेल्व अपन क्या है, थर्टीन है, तो that means minus twelve upon thirteen लिखा। अब ये थर्टीन जो है आपको वन में मल्टीप्लाई हो गया, दैट मीन्स क्या गया, माइनस थर्टीन अपन ट्वेल्व आ गया। तो इस तरीके से आपके पास कोसेक एक्स की वैल्यू बन करके आ गई माइनस थर्टीन अपन ट्वेल्व आ गया। बोलो क्लियर। तो देख रहे हैं कितनी सिंपल वे में आप आंसर निकाल रहे हैं, किस तरीके से अप्रोच है वो आपको ध्यान में रखना मेरे भाई बहन लोग। अब इसके बाद आगे का भी दो बचा हुआ अभी खत्म नहीं हो रहा भाई, टेन और कॉट भी है उसको भी निकालते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा, बहुत ही सिंपल तरीके से निकालेंगे, परेशान होने की जरूरत आपको नहीं है, ध्यान दीजिएगा। अब इसके बाद जो सर जी आपके पास टेन निकालना है, तो बात है सर टेन कैसे निकलेगा, मैंने कहा भाई साइन और कॉस पता चल चुका है, और यदि साइन और कॉस पता है मेरे भाई बहन लोग तो बहुत ही सिंपल वे में हम निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो टेन होता है वो साइन और कॉस का क्या है, रेशियो होता है, और यदि आपका रेशियो है तो इस तरीके से टेन एक्स इक्वल टू आपने क्या लिख दिया, साइन एक्स अपन आपने क्या लिखा, कॉस एक्स लिख दिया। अब इस तरीके से साइन एक्स की वैल्यू आपने भी फाइंड आउट किया था, वो आपके पास वैल्यू कितना आया था, माइनस का ट्वेल्व अपन थर्टीन आया हुआ था, और आपने कॉस एक्स की वैल्यू जो है आप यहाँ सेक एक्स फाइव बाई कितना भैया थर्टीन लिखा हुआ है। बोलो क्लियर हो गया। अब इस तरीके से थर्टीन से थर्टीन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि ये बी टर्म है और ये डी टर्म है, तो ये बी और डी सेम हो जाए तो कैंसिल हो जाती है मेरे भाई बहन। बोलो क्लियर। अब इस तरीके से क्या गया, माइनस ट्वेल्व बाई फाइव आ गया, टेन एक्स आ गया। देखो सर जी फोर्थ क्वाड्रेंट है और इसमें वैल्यू कैसी है, निगेटिव है। बात समझ में आ गया कि नहीं, क्लियर। अब इसी तरीके से बात आई सर कॉट भी बता दीजिए, तो मैंने कहा कॉट को फाइंड आउट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसका रेसिप्रोकल कर दो भाई टेन का, तो इस तरीके से cot x is equal to आ गया वन अपॉन टेन एक्स आ गया, और ये वन अपॉन टेन एक्स आ गया मेरे भाई बहन लोग, तो इस तरीके से जो है आप क्या करेंगे, माइनस ट्वेल्व अपॉन क्या कर दिया, फाइव कर दिया, तो इस तरीके से कॉट एक्स की हमारे पास वैल्यू आ गई फाइव बाई क्या आ गया, माइनस में ट्वेल्व आ गया। तो देख रहे हैं अदर जो हमारे पास जो कॉस और सेक के अलावा अदर जो हमारे पास फाइव ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो है वो वैल्यू कैसे आ गई, पॉजिटिव आगे। ये आप ध्यान निगेटिव मतलब आप यहां से ध्यान से कॉस और सेक कैसा है, पॉजिटिव है, बाकी अदर कैसी है, निगेटिव है। ये चीज आपको बिल्कुल बारीकी से ध्यान में रखना है। ओके, तो आपको बस हमेशा क्वाड्रेंट पे ध्यान रखना है कि फर्स्ट है ऑल पॉजिटिव होता है, सेकंड है तो साइन और कॉस आपका कोसेक क्या होता है, पॉजिटिव होता है, बाकी अदर जो हमारे निगेटिव होते हैं। इसके बाद थर्ड होता है टेन और कॉट क्या होता है, पॉजिटिव होता है, बाकी रिमेनिंग क्या होते हैं, निगेटिव होते हैं। और इस तरीके से जो कॉस और सेक जो है वो भी कैसा होता है मेरे भाई बहन लोग, पॉजिटिव होता है, बाकी रिमेनिंग कैसे होते हैं, निगेटिव होते हैं। तो इस कॉन्सेप्ट पे आप फोर्थ क्वाड्रेंट का भी आज आपको हमने करा दिया है, ध्यान से देख लीजिए, अच्छे से समझ लें। एक क्वेश्चन हम आपके लिए और करा देते हैं, ध्यान से समझिएगा। इसी पे, इसी कॉन्सेप्ट पे एक क्वेश्चन और देखेंगे, ध्यान से बस आप अच्छे से समझते रहिए। और जैसा भी चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ फर्दर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। आपका सेकंड पार्ट है, इसी क्वेश्चन का एक सेकंड पार्ट करते हैं, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको दिया गया मेरे भाई बहन लोग, लिखा है tan x is equal to minus five by twelve लिखा हुआ है, ध्यान से समझिएगा, tan x is equal to लिखा हुआ माइनस फाइव बाई ट्वेल्व। अब इसी का सेकंड पार्ट है इसी क्वेश्चन का, और ये हमारा यहाँ पे बोला गया है कि जो x है लाइज करता है आपका सेकंड क्वाड्रेंट में। यहाँ पे बोला गया कि x lies in second quadrant, ध्यान से समझिएगा, यदि x हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है तो उस पर्टिकुलर केस में किस तरीके से हम वैल्यूज को ऑब्टेन करेंगे। एक क्वेश्चन और अच्छे से कर लेते हैं, ध्यान से समझिएगा मेरे भाई बहन लोग। सबसे पहले आप क्वाड्रेंट को क्या करेंगे, बना लेंगे। क्वाड्रेंट को बनाने के बाद जो है सर जी आप इंडिकेट कर दीजिए फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड इस तरीके से फोर्थ। आपने क्या किया, इंडिकेट कर लिया। अब इंडिकेट करने के बाद मेरे भाई बहन लोग आपको क्या करना, टेन एक्स मतलब एक्स कहाँ पे है, सेकंड क्वाड्रेंट में, तो आपको ध्यान रखना साइन और कोसेक कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। साइन और कोसेक कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। और इसके बाद रिमेनिंग जो हमारे पास क्या है, टेन हो गया, कॉट हो गया, कॉस हो गया, और इसके बाद इसका रेसिप्रोकल सेक हो गया। ये चार हमारे कैसे आने वाले हैं, निगेटिव आने वाले हैं। ये सबसे फर्स्ट अप्रोच होता है इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ये बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। ओके, अब इसके बाद जो मेरे भाई बहन लोग आगे ध्यान से समझिए, इसके बाद जो सर जी जैसे टेन एक्स दिया गया तो tan x is equal to आपको दे रखा है माइनस का क्या लिखा है भाई, माइनस का फाइव बाई ट्वेल्व लिखा है। इसका रेसिप्रोकल क्या है सर जी, कॉट है, कॉट को निकाल लेते हैं सर जी, तो कॉट एक्स क्या हो जाएगा सर जी, आपका हो जाएगा वन अपॉन टेन एक्स हो गया। देख रहे हैं कि बिल्कुल आप आराम से बेहतरीन तरीके से लिखते रहिए और आप भन्नाट तरीके से आंसर बनाते रहिए और आंसर निकलते रहेंगे सारे आराम से। तो इस तरीके से वन अपॉन क्या हो गया, माइनस फाइव बाई क्या हो गया सर, ट्वेल्व हो गया। अब इस तरीके से जो कॉट एक्स है आपके पास क्या गया, ट्वेल्व आपका वन से मल्टीप्लाई हो गया, तो माइनस ट्वेल्व बाई क्या आ गया सर जी, फाइव आ गया। बोलो क्लियर है मेरे भाई बहन लोग, कोई डाउट? अब इस तरीके से कॉट एक्स आपके पास क्या है सर जी, बन करके आ गया। बात है सर जी हमें तो साइन और कॉस और कॉस और सेक भी बतानी, मैंने कहा चलो सर वो भी क्वेश्चन आराम से करते हैं। कैसे करेंगे सर जी, आपका देखिए सर जी वन प्लस क्या होता है सर, टेन स्क्वायर है, सेकंड आइडेंटिटी आपने पढ़ रखी है कि सर जी सेक स्क्वायर एक्स होता है।
अब मेरे भाई बहन लोग यहाँ पे वन प्लस देखो टेन स्क्वायर एक्स मतलब आपके पास टेन एक्स की वैल्यू है माइनस का फाइव बाई ट्वेल्व लिखा हुआ है, होल स्क्वायर कर दिया सर जी आपने। अब जब आपने होल स्क्वायर इस तरीके से लिखा तो वन हो गया, प्लस फाइव का स्क्वायर किया तो कितना आ गया ट्वेंटी फाइव आ गया, ट्वेल्व का किया वन फोर्टी फोर आ गया, sec square x as it is लिख दिया। अब आप एलसीएम टेक कर लेंगे तो इस तरीके से वन फोर्टी फोर हो गया प्लस का ट्वेंटी फाइव हो गया, अपन में वन फोर्टी फोर हो गया, इक्वल टू क्या आ गया मेरे भाई बहन लोग सेक स्क्वायर एक्स आ गया। अब इसके बाद जो है आपको क्या करना है ध्यान से समझिए, यहां से आपके पास 144 प्लस 25 को क्या करेंगे ऐड करेंगे तो उस तरीके से जो है आपके पास वैल्यू आ गया 169 अपन जो है 144 आ गया। अब इस तरीके से जो है आपके पास वैल्यू क्या हो गया सेक एक्स का, प्लस माइनस लिखेंगे 13 अपन 12, क्योंकि आपको पता है 169 is the square value of जो है आपका कितना 13 का स्क्वायर है, ठीक है ना, 169 आ जाएगा। इसी तरीके से आपका 144 लिखा है, 144 किसका स्क्वायर होता है 12 का स्क्वायर होता है, तो इस तरीके से आपने यहाँ पे 12 लिख दिया। बात आई सर जी सेक एक्स आपने प्लस माइनस लगा रखा है, कौन सी वैल्यू टेक करेंगे मेरे भाई, बिल्कुल देखो बेसिक कॉन्सेप्ट बता रखा है। सेक एक्स कैसा होता है सेकंड क्वाड्रेंट में निगेटिव होता है, और जब निगेटिव होता है तो उस पर्टिकुलर केस में मेरे भाई बहन लोग क्या लिख लेंगे माइनस का थर्टीन बाई ट्वेल्व लिख देंगे। भाई सेक आ गया तो कॉस कौन बताएगा, आप ही बताएंगे ना मेरे भाई बहन लोग। तो इस तरीके से जो है कॉस एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी वन अपान क्या हो गया सेक एक्स हो गया, और जब सेक एक्स हो गया तो इस तरीके से जो है कॉस एक्स की वैल्यू वन अपान सेक, सेक की वैल्यू क्या दे रखा माइनस थर्टीन अपान क्या सर ट्वेल्व लिखा हुआ है। अब आपने ट्वेल्व किया सर ऊपर मल्टीप्लाई हो गया वन में, तो इस तरीके से माइनस ट्वेल्व अपान क्या आ गया थर्टीन आ गया। कॉस एक्स आपके पास बनकर तैयार हो गया। बोलो क्लियर हो गया, कोई डाउट इसमें? अब भाई सेक भी आ गया कॉस भी आ गया, सर बचे क्या है साइन और कोसेक बचे, तो हमारे पास कॉस का रिलेशन होता है सर साइन के साथ, फर्स्ट आइडेंटिटी कुछ कहती है, कहती यह है कि sir sine square x plus cos square x क्या होता है वो वन के इक्वल होता है। आपने इस तरीके से लिख दिया, कॉस की वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर देंगे मेरे भाई बहन लोग, तो साइन स्क्वायर एक्स प्लस क्या हो गया माइनस ट्वेल्व अपान थर्टीन का होल स्क्वायर बराबर क्या आ गया सर वन आ गया। ओके, अब इस तरीके से जो है साइन स्क्वायर एक्स प्लस जो है माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर। आप कहोगे सर माइनस का स्क्वायर करने पे प्लस कैसे हो जा रहा है, क्योंकि जब आप माइनस का स्क्वायर करते हैं तो minus into minus sign convention पड़ा होगा, पॉजिटिव साइन आता है। बोलो क्लियर हो गया? तो अब इस तरीके से जो है नहीं पता तो ये ध्यान में रखेंगे माइनस इंटू माइनस क्या होता है प्लस होता है। ओके, अब इस तरीके से वन सिक्सटी नाइन हो गया इक्वल टू कितना आ गया वन आ गया। अब मेरे भाई बहन लोग प्लस है उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। तो इस तरीके से sine square x is equal to minus one forty four upon क्या हो गया वन सिक्सटी नाइन हो गया। ठीक, अब इस तरीके से 169 हो गया माइनस का 144 हो गया अपान में 169, ये आपने लिख लिया साइन स्क्वायर एक्स लिख लिया। 169 में से 144 को जब आप माइनस करेंगे मेरे भाई बहन लोग तो ये आपका आ जाएगा सर जी 25 आ जाएगा, अपान में जो है सर जी 169 हो गया। इस तरीके से साइन स्क्वायर एक्स आपने लिख लिया।
अब यहाँ पे कैसा वैल्यू आएगा सर, पॉजिटिव और निगेटिव स्क्वायर रूट जब लेंगे तो sine x is equal to plus minus क्या आ गया, फाइव बाई आपका थर्टीन आ गया। बात आई सर हम पॉजिटिव लेंगे या निगेटिव? अरे मेरे भाई लोग जरा ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या लिखा है, साइन एक्स सेकंड क्वाड्रेंट में कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। और जब पॉजिटिव होता है तो मेरे भाई बहन लोग सोचने की क्या ज्यादा परेशान होने की जरूरत भी नहीं है, तो आप डायरेक्ट यहाँ लिख देंगे sine x is equal to plus में फाइव बाई थर्टीन। अब इस तरीके से मेरे भैया इसका भैया को भी याद कर लो, कोसेक एक्स है तो कोसेक एक्स भैया क्या हो जाएगा, वन अपॉन क्या हो गया सर, साइन एक्स हो गया मेरे भाई बहन लोग। अब यहाँ पे इस तरीके से आपके पास कोसेक एक्स बनकर आ गया वन अपॉन जो है five by thirteen, that means thirteen one से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कोसेक एक्स क्या आ गया सर जी, थर्टीन अपॉन फाइव बन करके आपके पास आ गया। तो इस तरीके से आपने यहाँ पे एक बार अगेन फर्दर हमने इस क्वेश्चन को इसलिए रिपीट किया थोड़ा सा ध्यान से समझने के लिए कि किस तरीके से first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant के क्वेश्चन का अप्रोच करते हैं और किस तरीके से आइडेंटिटी का इस्तेमाल करते हैं और फिर किस तरीके से आंसर को रिप्रेजेंट करते हैं, ये सारी बातें आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। यदि आप उस चीज को अच्छी तरीके से नहीं पढ़ेंगे तो फिर समझ लीजिए मेरे भाई बहन लोग क्वेश्चन आपके सामने कहोगे आ तो रहा है लेकिन उसका आंसर देने की कम क्षमता नहीं है। बात है क्यों? क्योंकि सर जी आपने अप्रोच अच्छे से नहीं सीखा है। यदि अप्रोच को अच्छे से आपको सीखना है तो मैथ्स वाला पे जल्दी से जुड़ जाइए मेरे भाई बहन लोग। पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आपको डे बाय डे का वीडियो मिलता रहे और अच्छे से आप क्या है वीडियोज को अच्छे से मतलब वॉच करें, पढ़ें, अच्छे से सीखें और कॉन्सेप्ट को क्लियर करें। और मैथ्स आपके लिए हम बिल्कुल बनाने वाले हैं बिल्कुल धमाकेदार इजी तरीके में। ये बात आपको हम समझा रहे हैं, बात समझिएगा मेरे भाई बहन लोग, जुड़िए जल्दी जल्दी। जो भी आपके दोस्त फ्रेंड है आप स्कूल के ग्रुप पर भी शेयर करें, ये बात आपको ध्यान में रखना होना चाहिए, ठीक है ना मेरे भाई बहन, जिससे आपकी भी हम जैसे सपोर्ट कर, आप भी मदद करेंगे, आप हमारा सपोर्ट करेंगे तो उससे हम दोनों लोगों का भी काफी लोगों का हित होगा। और फ्री ऑफ कॉस्ट इस चैनल पर आपको day by day regular video मिलने वाले हैं और डे बाई डे आपको अच्छे से अच्छे कॉन्सेप्ट बताने वाले हैं बिल्कुल सिंपल वे में। ओके भाई, तो चलिए सर जी आज के लिए बस इतना ही क्वेश्चन था हमारे पास। आगे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ। Thank you so much for watching this my video. Thank you.